हेलो, नमस्कार, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए खेती से जुड़ी एक नई वीडियो लेकर आया हूँ इस यूटूब में आज मैं आपको बताता हूँ कि देशिक अपास की विगयनी खेती कब और कैसे करे और कौन-कौन सी सावधा नहीं रखे अगर आप देशिक अपास की विजाई करते हो तो विजाई किसमें कौन-कौन सी सावधा नहीं रखे जिससे की वीज़गां को 900-1,3 अब और तिसक्त हो जिससे कि हमें कम खर्च वन कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा पसलगी पायदावार है प्राप्त हो जिससे कि हमें एक अच्छ इंकम प्राप्त हो इस वीडियो को अंतक जुरूर देखे तक कि आपको खिती से जुड़ी से भी जानकारी प्राप्त हो अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक शेयर वाच चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि अन् कपास के किस पंदरा अपरे шे सुरू होती है भी जाई अरियाना में मुख्यत कपास के तीन त्रहएगी इस्टानों की तरफ से प्रियोग कि Shallay जाती है जिसमे नर्मा बिटी कोस्य रश्य कपास सामिल है कपास के सभी पीजो की बिजाई अपरेल से शुरू हो जाती है जो पूरे मैने में रहती है देशिक बाद लगाने वाले किसानों को रियाना सकार परतियां करती तीन जारपे की विट्या मदद देती है इस मदद को प्राप करने के लिए राज्य कैसे किसानों को मेरी पिसल मेरा ब्योरा पूर्टल पर रेजिस्ट्रेशन कराना होता है रेजिस्ट्रेशन के प्रकिरिया 25 जनुरी से शुरू होती है और 30 मईद तक रेजिस्ट्रेशन करा सकते है जानकारी के मताबिक किसानों की तरफ से उन्दान के लिए रिजिस्ट्रेट संक करवाई जानने के बाद उसका बुद्धिक से तैपान होगा जिसके बाद किसानों को उन्दान असी जारी की जाएगी गुलाबी संड़ी बनिया समस्या कपास अर्याना में परमुनकडी फसल है जिस세요 अर्याना के किसान तोड़ी नमकिन आ कमज़ोर भूम में सबलता पुर्ग उओा रही है दान की तुलना में इसमें लागत कमर रहती है जिसकी बजार में इसका बावदान से अधिक करता है ऐसे में किसान कपाश की तरप अधिकास कर्षित हुए है До wear के वर्सों में उत्तर बात में होने वाले कपास की फशलों पर गुलाब्वी सुंडी लगजा रही हैं जिसमें कपास की फशलों दस्यक कपास की विजाई के लिए उप्यूगत समय नमबर दो खेता सुनाओ नमबर तीन मट्टे की जांच नमबर पाने की जांच नमबर पांच बुमी नमबर च्छा जलवाईू नमबर साथ खेता की त्यारी नम्बर पत्ति या फशल चक्कर, नंबर नो, पीज का सुनाओ, विज यूनन कीश में, विज का उपचार विज की मातरा, नंबर दस, बिजाई या फशल की बुआई, नंबर ग्यारा फशल की बुआई, शिचित था ऐसी छेतरों में, नंबर बारा कहरपतवार की रोगताम, नंबर तेरा तीस दिन बाद सिचाई । नमबर चवदा तीस दिन बाद सिचाई या फिर वर्सा । नमबर पंदरा जलगा पुर्बंदन नमबर कीट Hima रोगा पुरूराइद नमबर False सप्रे empty coloride, Mono Ocasatop, Phungus के लिए Copperrix Cal Liquid, Would Ethics बढ़वार के लिए टॉनिक का प्रियोग नंबर एक प्लैनो फिक्स नंबर दो कल्टार नंबर सतरा फसल में खाद का उप्योग फिर चुनाई फिर बंडारन यह मुख्य स्टैप है जो देशिक वास की फसल में उप्योग किया जाते हैं कि अब हम बात क ограниyu करते हैं देशिक वास की कि पुली उगयाुनिक खेती थी कि बारे में नंबर 1 उप्योग उप्योग स्मय देश्षिक के बिजाई का उप्योग उप्योग स्मय अपरेल्य मही मैं मिनना होता है बजार में कपास के बहुत सी उप्स homeowners होती है अप्रेल मह Самहीं के भी जय के लिए हमा guitar t variety पंद्रा मेई के बाद आप थेशी कपास के लिए फेटी वरैटी या पही जोणाओ करते हैं स्भू कर दूग घाथ के बाद मिल जबेशर करते हैं पिर आप एरो की साथा से एक दो बार अच्छी तरह जूताई कर दे, फिर आप लेजर लेवलर की साथा से खेट को सम्तल कर दे, ताकि खेट किसे चाही अच्छी तरीक्के से हो जाई, अब हम बात करते हैं देश्यक पपास की खेटी के लिए मिट्टी की जांस, सबसे पहले खेत की मिट्टे के जांस करवा ले, जिससे हमें यापता चल जाता की मिट्टे में किन-किन पोसकत्तों की कमी है, और खेत की मिट्टे किन-किन फसलों के लिए उप्युकत है, और इस मिट्टे में कौन-कौन शिपसले उगाई जा सकती है, जैसे गहूं, चना, अरहर, सरसो, प्राया बर्सीन गन्ह अलू मक्का बाजरा कपास त्यादी मिट्टे की जांस यहाँ पता चल जाता कि इसका पियचमान कितना है देस्टी कपास की विजाई, फासपोर्स वा पुटास विजाई के समय पोरे, अगर फासपोर्स विजाई पर नहीं डाले गई है तो बोक्की पर पोरे, बोक्की का मतलब फूल आने पर पोरे, आधी नाइट्रोजन बोक्की के समय पंदाड़ी से साथ दिन पासे नाइट्रो अगर आप फसल की बिजाई के लिए नेरी पानी का इस्तियमाल करते हैं तो यह अश्वी परकार की फसलों के लिए बहुत अच्छा है और इसमें बीज का अंकुर्ण 100% तक हो जाता है अगर आप वर्षा के बाद फसल की बिजाई करते हैं तो भी इसमें बीज का अंकुर्ण या एक समस्या बन जाता है अगर पानी का पीपी में एक जार से कम है और इसमें सभी परकार की फसलों के लिए अच्छा है और इसमें 20 गांकूर्ण 100% तक हो जाता है अगर पानी का पीपी में एक जार से जादा है तो इसमें 20 गांकूर्ण से तरिक्के से नहीं हो पाता है इस शचल निकास समतावाली भूमी ओनाची ज चाहिए जिन सेतरों में वर्षा कम होती है वहां इसकी खतवारनमे चल्डारना वाली समतावाली मत्यार भूमी में की जाती है जहां सीचाईगी सुविग्दाइं उपलव दो वहाँ बलूई वह बलूई दोमत मिट्टी में इसकी खेत्टी की जा सकती है यह अलकी अमली है यह सारी भूमी में उगाई जा सकती है इसके लिए उप्यूकत पियाच मान साधे 5 से 6 है अलांकि इसकी खेत्ती शाड़े आठ पीच मान तक वाली भूमी में अच्छी तरह शेक की जा सकती है कपास की खेत्ती के लिए मोसम वह जलवायू यदि परियापत सिचाई सुविदा उपलब्ध हो तो कपास की फचल को मई माय में ही लगा जा सकता है सिचाई की परियापत उपलब्धा ना होने पर मानसूंग की उप्योकत वर्षा होती ही कपास की फचल उगा सकती है कपास की उत्म फचल के लिए आदरस जलवायू का उनाव सकता है फचल के उगने के लिए कम से कम 16 डिगरी सेंटीगरेट और अंकुरून के लिए आदरस तामान 32 से 34 डिगरी सेंटीगरेट होना होना चीता है इसके बड़वार के लिए 27 डिगरी तामान होना चीए फल लगते समय दिन का ताबमान 25-35 degrees centigrade और राते ठंडि होनी चीचिगे कपास के लिए कम से कम 50 degrees centimeter वर्षागा होना आविश्यका है 125 centimeter से अधिक वर्षागा होना कपास के लिए अनिखारक होता है कपास की उनत कहते के लिए खेट कहते हैरी पट्टा लगा अगर बुआई करने चीए, कपास का खेत त्यार करते हैं, इस बात का जहां रखना चीए, कि खेत पूर्णत्या समतलों ताकि मिट्टे की जल दानवा जल निका समता दोने अच्छी हो, यदि खेतों में करपतवार की ज्यादा समस्या न हो, तो बिना बुआई से भी कपास की खेती की जा सकती है, दिख्षनेवाय मद्यमार में कपास वर्षाधारित काली बुम्गी में उगाई जाती है, इन चेतरों में खेत त्यार करने के लिए गैरी जुताई, मिट्टी पलटने वाले हल्सी, रवी फसल की कटाई के बात करने चीए, जि लेवलर की साथा सकेत को समतल कर सकते हो, अगर आप गोपर की खात का इस्तिमाल करते हो, तो आठ से दस ट्रोली एक अंकट के लिए परियापदत रहती है, या खात मिट्टी में अच्छी तरह मिलाकर जमीन को समतल कर दे, अब हम बात करते हैं फसल पति या फसल चक्र, फसल मुखकार को मेंचे एक फसल चक्र, एक मत्तो पूर्ण स्तान रखता है, फसल चक्र अपनाने का मुख्या देश्या पराकत्तिक सासादनों का उप्योकत करके उसमें अधीक फसल उतपादन करना होता है, किसी भी खेत में फसल को अदल बदल कर बोना, एरफेर कर बोना फसल कहलाता है ऐसा करना से मर्दा की उरुकता सकती बनी रहती है और पैदावार भी बहुत अच्छी होती है किसी भी खेत में एक निश्चित समय में उसकी मर्दा की उरुकता सकती को बनाए रखने जाने वाली फसलों के करम को फसल चकर कहते हैं किस चेतर की भूमी जलवाई यू क्यातिन होती हैं एक वर्षिया फसल्चक्र जैसे मक्का के बाद गें हूं दो वर्षिया फसल्चक्र ज्वार बोसंist दान मक्का इसके तरिक्त फसलों Пр pug Anyways क吸ा चक्रों के तारपत फसल्चक्र के अबर वरगिगत किया गया है देख खाद की आखचते वाली फसलों के बाद कम खाद की आखचते वाली फसलों को उगवाना चीए। अधिक जल की आवसकते वाली फसलों के बाद कम जल की आवसकते वाली फसलों को उगवाना चीए, फलीदार फसलों के बाद ऐ फलीदार फसलों को उगवाना चीए, कर्शी सहसादनों का प्रियोक समता पून डंग से करना चीए, भूमी कटाओ से प्रभावित छेतरों में फस विविद्ध फसलों का समा विस होना चहिए. फसल चक्र के लाब किसी खेत के प्रतीका च्छतर के छायत हर ब्रद्दth Smile विविन फसलों का कर्या करने निश्चित हो जाने थे उनके आवशक बीज का थता कर पत्माने सीन आदिका उंचित समय के उनुशार पिरियोग किया जा सकता है। फसल चकर में गैरी कम उतली वाली जड़ों के समयलित होने के काण बूमे क्यों पुर्गी सिता थता निश्चे की सत्ता से पोशक तत्तों का फसल चकर द्वारा उंचित वह तेजी से आवसर सुन होता है। एक फसल चकर को अपनाने से मर्दा सरक्षण में कमी आती है क्योंकि फसल चकर में आच्छा ददन फसलों को समयलित किया जाता है। कर्शकों को वर्ष बर कर्या करने का आवसर मिलता है। फसल चकर के लाव मर्दा के उरुकता सक्ति में वर्द्य होती है, मर्दा के बहुतिक रसायनिक थदा जविगुणों में सुधार होता है, सगन फसल चकर को अपनाने से भूमी में जुआस पदात की मातरा में वर्द्य होती है, उन्चित फसल चकर को अपनाने से भूमी में प को साथ बीज की मात्रा हमें अपने खेत में अपाई करते हैं जोकी अपने छेतर ओर एरिया के आप ठीक हो क्यों है चुनाओं में मिट्टी समय प्वा पानी की कड़ना होता है क्योंकि दॉमट्ट्र मिट्टी के लिए अलग रेत descendants के लिए Lacoste वस्तमाइक के अनुशार अलग लग वरायटी मार्केट में उफलबत होती है। कि बीज की वरायटी एमें कैसी वरायटी का चुनाव करते हैं जो हमारे सेत्रवाज जमीन हुआ पानी के हिसाब से ज्यादा उत्पादन देती हो। हम एक ऐसी कंपनी के बीज का सुनाव कोड़ना था जो कंपनी सरकार के द्वारा रिजिस्टर हो जैसे राशी यूशी सक्ति वर्दक बीज खृद्यस में हमें बीज का पक्का वश्य लेना चीए जिसे की बीज की डूपलिकेट होने के चांस कम होते हैं और एक अच्छा ओरिजिनल बीज हमें अच्छा उत्पादन देता हैं अब हम बात करते हैं बीज की उपचार की हम बिमारी की रोकताम के लि लिए प्योंखियां की वर्दक करते हैं इसेक्टिसाइट की डौईयों इप्चार का मतल्ब से इंसेक्ट की बिमारीयों से रोकताम के लिए क्या जाता है फिर आध्राई जो भी हम कल्चर सेस्प्चार करते हैं जो की पैदावार बढ़याने में वरद्री मदद करता है। घण सभRO helemaal करते हैं बैजगी मातरा हम देश्री कबास की दिल्स प्यूंअ कि लрокि दो पैकट की विजाई करते हैं वो संकर किस्मों की वराइटियों में हम ये दो पैकट की विजाई करते हैं अगर हम देशी कबास की देशी वराइटियों करते हैं तो हम एक अंकड में लगबग दो से तीन किलो बिज की विजाई करते हैं अबलग बग सभी संकर किस्मों का ही अप्योग करते हैं क्योंकि संकर किस्में ज्यादा उतपादन देती हैं जैसे क्यार 64 देशिक पास की उनत किस्में हैं HD 107, HD 123, HD 324, HD 432 वा संकर किस्में AAH1, AAH32, वा क्यार 64 यह देशी कपास की उनत किस्मी है जो बहुत बढ़िया उत्पादन देती है विजाई या फसल की बुआई विजाई अगर आप मशीन की साथ से खाद की विजाई वह बिज की बुवाई एक साथ कर सकते है इंद बिज की बिजाई सुबहर साम की स्माह रॉहे करने चिए बिजाई की समय में लाइन से लाइन के दूरी त्मिप्र। वह भिज से बिज की दूरी एक फुट वह बीज की घरहाई 8-10 cm रखनी चीए बिजाई के इसमय बीज गिल्ली मिट्टी में ही डुलना चीए वह इसके पूरपां से 6 cm जमिन की पर चड़ जानी चीए ताकि बीज का जर्विनेशन अच्छी तरिक्के से होसके वह बीज का अंकुर्ण सही तरिक्के से होस की फसल की वह इसी चित था ऐसे चित चेत्रों में नहरी पानी से की जा सकती है वह ऐसे चित चेत्रों में वर्षा के अधार पर इसकी विजाई की जा सकती है खरपतवार की रोक्ताम के लिए हमें विजाई के तुरुंत बाद पैंडा में लिथियां 30% इसी का ही चिटकाव करना चीए पानसो मिलिमीटर दुआई को डाइसो लेटर पानी में उसका गोल मना कर उसके उपर एक अंकड में उसका चिटकाव करना चीए इस से करपतवार वाँ जर्मिनेशन नहीं होगा अब बात करते हैं कपास की कित्ते के लिए निराई गुडाई है हम शिचाई पहले निराई गुडाई उंकूर्ण के 20-25 दिन के बाद करने चीए यदि पसल में शिचाई की जूट पड़े तो अलकी शिचाई करने चीए इस से कीट वा रोगासर कम रहता है यह अच्छी पैदावार होती है वहीं अगर बारिश ज़्यादा हो जाए तो हमें शिचाई की आउसकता कम पड़ती है कपास की खिच्टि में जल का परबंदन भी होना बहुत ज्युरूरी है क्योंकि अगर ज्यादा वारिश हो जाए तो हमें जल निकास का परबंदन करना चीए यह आप पंप की सायता से कर सकते हो कपास की खिच्टि के लिए खहा दें उग्रक कपास के उननत किसमों के अच्छा पैदावार के लिए पड़ती एक्टेर नाइट्रोजन 80-120 kg, फासपवर 40-60 kg, पुटास 20-30 kg, सलफर 25 kg देना चीए, जब किसंकरवा बीटे किसम के लिए पड़ती एक्टेर नाइट्रोजन 150 kg, फासपवर 45 kg, पुटास 40 kg, वेवं सलफर 25 kg प्रियापत होता है, सलफर की पूरी मातरा बुआईगेस में, तता नाइट रोजन की पंदरा पतिसाथ मातरा बुआईगेस में, बक्त की मातरा तीन बराबर बागों में 30-90 दिन के तराल पर देना चीए, वहीं अच्छी पैदावार के लिए, अब हम बात करते हैं कपास की की पसल में लगने वाले प्रमुक कीट, गुलाबी सुन्डी कपास की पसल के लिए कर कोई सबसे बड़ा दुस्मन कीट है, तो वह है गुलाबी सुन्डी, जो अपना पूरा जिवन उसके पोदे पर बिताती है, यह कपास के छोटे पोदे कलीवा फुल को नुक्सान कीट का उकर फिंडाल एक भू, आयामी कीट ना सका है, यह कीडे पर लंबे समय तक निंतरण रखता है, इसके लाओ इसमें तेज देखी गंद होती है, जो वैसक कीट को अंडा देने से रोपती है, शपेद मक्खी, यह कीट देखने में पीले रंगा होता है, लेकिन इसका शरीर स्पेद मौम जैसे पाउडर से डखा होता है, यह पो देखी पत्यों पर एक चिप्षपा तरल पदार छोड़ता है, यह पत्यों का रस चुछता है, परबंदन, स्पेद मक्खी कीट परबंदन के लिए कोरो मंडल गा फिनियों केटनासक का प्रियों करे, फिनियों म की समता होती है, यह सपेद मक्खी के सभी चरणों जैसे अंडा निप वैसे को एक बार में समादान उपलत कराता है, इसके प्रती अंकट 400-500 mm की मातरागी जूर्त पड़ती है, अब हम बात करते हैं महू या फिट किट की, यह बहत कॉमल कीट होता है, जो दिखने में मटमे पिट की पास की पतियों को खुर्च कर उसका रश सूचलेता है, इसके बाद पतियों पर एक चिपचपा पदा छोड़ता है, प्रबंदन इसकी की रोक थाम के लिए गरोमंडल के फिन्यों केट ना सका चिटकाओ करें, अकर आप दूसरे केट ना सका चिटकाओ कर सकते हो तो आप डोक्टर की साथ के नुशार तेला कीट काड़े रंगा या किट पुद्धों की पत्यों को खुचकर इसका रस्ट पी जाता है इसके लिए बजार में बहुत सी केट ना सकते हुए या उपलवद है आप तेला किट के लिए सप्राइक करें हराम अच्छर या देखने में पांच बुजाय कर वह पीले रंगा होता है इसके केट के आगे के पंकों पर एक काला दबा पाया जाता है जो कपास की शिचू है वशक अवस्ता में पत्यों का रस चुचता है जिससे पत्या पीली पढ़कर सुखने लगती है परबंद इसके क के परबंद के लिके लिए पूरे केट में परतिया कट दस पीले पर पंच लगाने चीए इसके अलाग पांच मिलिमेटर नीम तेल को एक मिलिमेटर टिनोफाल या सेंडोविट को परति लेटर पानी के साथ गोल बनाकर अच्छटकाव करें मेले भग इस परजात्ति के के क पूरी प्रणवर्त था गेंटों का रश्चु जाता है इसके बाद इस मिठा चिपश्वा परदार छोड़ता है कि इसके प्रबंदर के रोकताम के लिए पूरे खित के आसपास पीले परपंच लगाए अब हम बात करते हैं कि पास की पसले में लगने वाले प्रमुक नमबर दो मायरो थोसिस पत्ति दभा रोग नमबर तीन अल्टरनेट या पत्ति दभा रोग नमबर चार पोद अंगमारी रोग जवान जूलसाइम कुणियें दभा रोग या रोग पुतडिके वाईयूभा वागो को नुक्सान पुछाता है जाने छोटे गुल दभे मन जाते було नमबर दो मायरो थीशियम पत्ती दबारोग इस रोग के कान पत्तियों पर ललके और बाद में बड़े बूरे दब्बे बन जाते हैं इसके बाद पत्तियां तोटकर निचे गिर जाती है इससे 25-30% उत्पादन में कमिया जाती है रोग थाम के लिए उनुसर से किटनास का ही प्रियोग करें अल्टे यह पत्ति दबारोग मोसम में तर्स्टिक नमी के कान पत्तियों पर अलके पूरे रंग के दब बन जाते जिसके काणाखर में तोट कर गिर जाती है ठंडयं में मोसमैं इस रोग उगुरता दीक होती है इसके रोगताम के लिए नुसर से चिटनास का ही या प्रामर्ष के अनुशारी किटनास का प्रीज़ करी कि न IRS चाहर पौतन गमारी रोग यह रोग की मुशले जोड़ाों को छोड़कर मुंत थाथ जिसके करा प्रूद अमर्जाता था ृरोग थाम के लिए उननुशित किटनास का ही प्र्योग करें अब हम बात करते हैं कपास में सपरे कि कपास में 30 दिन के बाद अलके दवाई का ही सपरे करें जैसे इंडिकलोराइड मोनो उसके बाद अगर आप फंगस की दवाई के लिए रोक थाम के लिए चुटकाओ करते हैं तो आपको प्रोक्स क्लोराइड का ही प्रियोग करें अगर आप के खेट में फल फूलो की संक्या को बढ़ाना चाहते हो तो प्लानो फिक्स कल्टार जैसे टोनिक का प्रियोग करें जो खेट में भारी मातरा में जबदस्त वर्द्धी करता है जिसे फूलो की संक्या में वर्द्धी होती है वह फूलो का जड़ना बंद हो जाता है जिसे उत्पादन में भारी वर्द्धी उत्ती है अब बात करते हैं उत्पादन की कपास की खित्ती से उत्पादन की चुनाई लगबग अगर आपको यह वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर कमेंट विर वेवा एंग एंग कर दो सिर्दाइब नहीं अद्टाइब।